आज हम पढ़ेंगे B Sc part three paper three photochemistry part two. इसमें हम presenting flow is absorption of light, Lambert's law, Beer's law, Beer Lambert's law and limitations of Beer Lambert's law. First of all, I would like to tell you what is the absorption of light.
Laws of light absorption. जब एक वर्णी प्रकाश किरण एक समांगी माध्यम से टकराती है, एक होमोजीनियस मीडियम से टकराती है, तो उस विकिरण का कुछ भाग माध्यम द्वारा रिफ्लेक्टेड, कुछ भाग अब्जॉर्ब्ड और शेष भाग ट्रांसमिटेड हो जाता है। So I would like to tell you that I O is equal to I R is reflected, I A is absorbed radiations and I T is the transmitted radiations. जहाँ आई नॉट आपतित प्रकाश विकिरण की तीव्रता, I R is reflected जो विकिरण है उनकी तीव्रता है, आई ए अब्जॉर्ब्ड प्रकाश की तीव्रता है और आई टी ट्रांसमिटेड प्रकाश की तीव्रता है। यह देखा गया है कि I R का मान बहुत कम, लगभग फोर परसेंट के आसपास होता है, इसलिए हम इसे नेग्लिजिबल मान सकते हैं। So this I no I naught is equal to I A plus I T, या you may write it as I A absorbed radiation is equal to I naught minus I T की ट्रांसमिटेड को हम अगर लेस कर देते हैं आपतित विकिरण में से, then we can calculate the value of I absorbed. Lambert के अनुसार अवशोषण विलयन में उपस्थित स्पीशीज तथा उनकी सांद्रता पर निर्भर करता है। First of all I would like to tell you the Lambert's law. In 1760 Lambert ने यह नियम प्रतिपादित किया। उनके अनुसार जब मोनोक्रोमेटिक रेडिएशंस को समानांतर विकिरणों को किसी होमोजीनियस पारदर्शी अवशोषण करने वाले माध्यम से गुजरते हैं तो अवशोषी माध्यम में प्रकाश पथ की लंबाई के साथ प्रकाश की तीव्रता में कमी की दर आपतित किरण की तीव्रता के समानुपाती होती है। अर्थात एक से माध्यम में किसी वस्तु की बराबर मोटाई की परतें हमेशा वस्तु पर गिरने वाले प्रकाश के आधार पर हम ज्ञात करते हैं। So you may write it as that Minus d I upon d x is proportional to I, और यू, इसे इक्वल करने के लिए हम एक कांस्टेंट के लगाते हैं। So minus d I upon d x is equal to K I. यहाँ आई लैम्डा तरंग दैर्ध्य वाली आपतित किरण पुंज की तीव्रता तथा डी आई तीव्रता में होने वाला अत्यंत अत्यंत सूक्ष्म परिवर्तन है, जबकि प्रकाश अवशोषक माध्यम में अनंत सूक्ष्म दूरी डी एक्स तय कर लेता है। के एक समानुपाती स्थिरांक है जो अवशोषी पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, जिसे हम अब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट कहते हैं। लेफ्ट और नेगेटिव साइन यह प्रदर्शित करता है कि जैसे जैसे x का मान बढ़ता है I का मान घटता है। अतः हम इस इक्वेशन को निम्न प्रकार भी अभिव्यक्त कर सकते हैं, minus d I upon I is equal to K into d x. X is equal to zero पर I is equal to I naught तथा x is equal to x पर I is equal to I T हो तो हम इस इक्वेशन को इंटीग्रेट कर दें अगर I naught to I T and zero to x, then we can get the value of L N I naught upon I T is equal to K x प्राप्त होता है। अर्थात हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, I naught by I T is equal to exponential of K x या I naught is equal to I T exponential of K x या I T is equal to I naught exponential minus K into x. या हम इसे टू लॉग टेन की फॉर्म में अगर हमें इसे लिखना है तो हमें इसे two point three zero three log I naught upon I T is equal to K x लिख देते हैं। यहाँ हमने चित्र द्वारा आई नॉट आपतित प्रकाश की विकिरण है, I R हमारा रिफ्लेक्टेड विकिरण है जो हमारा बहुत कम फोर परसेंट होने के कारण जिसे हमने नेग्लिजिबल माना है। मध्य में आई ए अब्जॉर्ब्ड रेडिएशंस हैं और राइट हैंड साइड में हमारा ट्रांसमिटेड रेडिएशंस हैं। इसको हम log I naught upon I T is equal to K x upon two point three zero three भी लिख सकते हैं। दोनों लॉग वैल्यू लिखने पर हम इसे के अपॉन two point three zero three को के डैश भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि टू पॉइंट थ्री ज़ीरो थ्री भी एक कांस्टेंट वैल्यू होती है, इसलिए हम इस इक्वेशन को I naught is equal to I T ten power के डैश एक्स भी लिख सकते हैं। यहाँ पर के डैश एक दूसरा स्थिरांक है जिसे हम एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट कहते हैं और log I naught upon I T को हम एक्सटिंक्शन या एब्जॉर्बेंस या ऑप्टिकल डेंसिटी भी कहते हैं, जिसे हम ए या डी द्वारा रिप्रेजेंट किए करते हैं। और जितने भी हमारे कलरीमीट्री या इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसमें हम ऑप्टिकल डेंसिटी या एब्जॉर्बेंस का मान ही ज्ञात करते हैं, जो कि basically log I naught upon I T is equal to K dash into X होता है। अर्थात हम कह सकते हैं this A is proportional to X. अर्थात लैम्बर्ट नियम को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं कि जब एक वर्ण्य प्रकाश की समानांतर किरण पुंज किसी अवशोषक पदार्थ में अभिलंब प्रवेश करती है तो अवशोषणांक किरण पुंज द्वारा तय की गई दूरी के समानुपाती होता है। इसी प्रकार किसी नमूने एक्स द्वारा ट्रांसमिटेड विकिरण की तीव्रता तथा आपतित विकिरण तीव्रता का अनुपात को हम ट्रांसमिटेंस कैपिटल टी कहते हैं। इसे कैपिटल टी द्वारा हम रिप्रेजेंट करते हैं। ए जो है हमारा सिंपल वह एक्स पर डिपेंड करता है, अर्थात पथ की दूरी पर निर्भर करता है, और हमारा जो ट्रांसमिटेंस है वो हमारा I T by I naught होता है, और एब्जॉर्बेंस है जो हमारा log I naught upon I T होता है। अब हम बात करते हैं बियर्स लॉ की। बियर के नियमानुसार जो लैम्बर्ट का नियम था, प्रकाश का अवशोषणांक परत की मोटाई पर निर्भर करता है, लेकिन मात्रात्मक विश्लेषण में हम विलयन लेते हैं। यदि अवशोषक माध्यम एक तनु विलयन के रूप में है तो आपतित व पारगमित प्रकाश की तीव्रता के मध्य क्या संबंध होगा, अर्थात यौगिक की सांद्रता का प्रकाश के अवशोषण पर किस प्रकार प्रभाव पड़ता है, यह बियर साइंटिस्ट ने समझाया। क्यों? क्योंकि पथ में अगर हम कंसंट्रेशन चेंज कर देते हैं तो अब्जॉर्ब्ड रेडिएशंस की तीव्रता में भी भिन्नता आती है। अतः बियर के अनुसार जब कोई समानांतर एक वर्णी प्रकाश का किरण पुंज किसी डाइल्यूट सॉल्यूशन में प्रवेश करता है तो अवशोषणांक या एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट या एब्जॉर्बेंस का मान विलयन की सांद्रता के समानुपाती होता है। अर्थात हम कह सकते हैं this A is proportional to C या A is equal to log I naught upon I T is equal to K dash into C, जहाँ सी विलयन की सांद्रता तथा के डैश एक कांस्टेंट है जो कि विकिरण के तरंगदैर्ध्य की प्रकृति विलयन की परत की मोटाई पर निर्भर करता है। बियर का जो नियम है लैम्बर्ट नियम के अनुसार ही है, केवल अंतर इतना है कि लैम्बर्ट नियम में अवशोषण परत की मोटाई पर निर्भर करता है, जबकि बियर नियम में विलयन की सांद्रता पर निर्भर करता है। अब इन दोनों की कंबाइंड नियम बियर लैम्बर्ट लॉ कहलाता है। बियर व लैम्बर्ट का यह संयुक्त नियम है। इसे कभी-कभी केवल बियर नियम से भी जाना जाता है। इसके अनुसार आपतित प्रकाश का अवशोषण अवशोषित भाग प्रकाश द्वारा तय किए गए पथ में उपस्थित अणुओं की संख्या के समानुपाती होता है। यदि अवशोषक पदार्थ विलयन है तो प्रकाश के पथ में अणुओं की संख्या विलयन की सांद्रता ग्राम पर मो, मोल प्रति लीटर कंसंट्रेशन तथा पथ की मोटाई एक्स सेंटीमीटर के समानुपाती होता है। इसको हम मैथमेटिकली इस प्रकार से लिख सकते हैं, A is proportional to C X, A is equal to F silence C X या A is equal to log I naught upon I T is equal to F silence C X, जहाँ एफ साइलेंस एक नियतांक है जिसे मोलर एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट या मोलर एब्जॉर्बिटी या मोलर एब्जॉर्बेंस कहते हैं। अगर हम कंसंट्रेशन इकाई लेते हैं, एक्स भी इकाई अर्थात वन सेंटीमीटर लेते हैं, तो हम देखते हैं कि this A is equal to F silence, अर्थात हम एफ साइलेंस को या मोलर एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट को इस प्रकार से प्रभावित परिभाषित कर सकते हैं कि मोल अवशोषकता या मोलर विलोपन गुणांक एफ साइलेंस एक इकाई ग्राम अणुक सांद्रता के विलयन की एक सेंटीमीटर मोटी परत द्वारा उत्पन्न एक्सटिंक्शन या अब्जॉर्बेंस के बराबर होता है। प्रकाश के निश्चित तरंगदैर्ध्य तथा स्थिर ताप पर यह किसी यौगिक का एक कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी होती है। अर्थात हम इस प्रकार से कह सकते हैं कि Specifically it's an molar extinction coefficient. When we take the concentration in molar form, then this extinction coefficient is called molar extinction coefficient. तो इस प्रकार से हम मोलर एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट को भी डिफाइन कर सकते हैं। अब बात आती है ट्रांसमिटेंस की। आप सभी को पता है, we know that transmittance is what? Transmittance is nothing but it is the ratio of IT upon I naught. So according to Beer-Lambert's law, A is equal to epsilon Cx is equal to log I naught upon IT is equal to log 1 upon T या minus log T, या you may write it as this T transmittance is equal to minus epsilon Cx के बराबर होती है। यह हमारा बियर लैम्बर्ट्स लॉ है। Now limitations of this Beer Lambert's law. अगर हम बियर लैम्बर्ट्स लॉ की लिमिटेशंस की बात करते हैं तो बियर का जो नियम है प्रासंगिक रूप से वैध पाया गया है, किंतु निम्नलिखित परिस्थितियों में इस नियम का पूर्ण रूप से पालन नहीं होता है, अर्थात इस नियम से विचलन होने लगता है। सबसे पहले हमने आपको बताया था जो हमारी रेडिएशंस है वो कैसी होनी चाहिए, मोनोक्रोमेटिक होनी चाहिए, अर्थात जो प्रकाश है एक वर्णी होना चाहिए। यदि प्रकाश एक तरंग दैर्ध्य का न होकर कई तरंग दैर्ध्य क्या होता है तो नियम की ठीक से अनुपालना नहीं हो पाती है। दूसरा, हमने आपको बताया था हमारा जो सॉल्यूशन है कैसा होना चाहिए, डाइल्यूट होना चाहिए। तो विलयन की तनुता के साथ अवशोषक अणुओं की प्रकृति में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। जैसा कि हमने आपको बताया था कि तनुता बढ़ाने पर अवशोषण करने वाले स्पीशीज़ में परिवर्तन जैसे जल अपघटन, आयनन, संघुणन, हाइड्रोजन बॉन्डिंग या एसोसिएशन विद योर सॉल्वेंट या प्रतिदीप्ति या विलायक की अल्प पारगम्यता आदि के गुण नहीं होने चाहिए। अगर ये होते हैं तो बियर लैम्बर्ट्स लॉ में डेविएशन पाया जाता है। अगली जो लिमिटेशंस है वो ये है कि विलेय का कोगुलेशन नहीं होना चाहिए। अगर विलेय का कोगुलेशन होगा तो आपका बियर लैम्बर्ट्स लॉ प्रभावी नहीं होता है। आपको पता है एफ साइलेंस का मान ताप पर भी निर्भर करता है, इसलिए हमें टेम्परेचर कोफी स्थिर रखना चाहिए। निश्चित ताप पर ही बियर लैम्बर्ट्स लॉ होता है।
अगली लिमिटेशंस है, इस नियम का पालन डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए होता है और सांद्रता अधिक नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार स्पेक्ट्रोफोटोमेट्रिक अध्ययन के लिए विलेय की संपूर्ण सांद्रता परास के लिए उप, उपरोक्त लिमिटेशंस को ध्यान में रखते हुए बियर लैम्बर्ट्स लॉ की हम पुष्टि करते हैं और इस नियम की पुष्टि हेतु विलेय की सांद्रता तथा एक्सटिंक्शन कॉफिशिएंट के बीच जो ग्राफ आता है वह मूल बिंदु से गुजरती हुई एक सीधी रेखा प्राप्त होती है। जब सांद्रता बढ़ाने पर सरल रेखा आना बंद हो जाए तो आगे की सांद्रता के लिए यह वैध नहीं है। ये सारे इसकी लिमिटेशंस हैं। इन्हें हम ध्यान में रखते हुए बियर्ड लैम्बर्ट्स लॉ को प्रूव करते हैं। Thank you.